हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये घटना चक्र history का डिस्कशन है। हम लोग आधुनिक भारतीय इतिहास को DISCUSS करें, जिसमें आज का टॉपिक है द्वितीय विश्व युद्ध, Second World War. सबसे पहले इस टॉपिक को DISCUSS करेंगे, इसके बाद इस पर आधारित अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए उन सभी प्रश्नों को एनालिसिस करेंगे। डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पर इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, उन्नीस सौ उनचालीस में द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ हुआ। Second World War कब आरंभ हुआ? तो उन्नीस सौ उनचालीस में। कांग्रेस ने युद्ध में समर्थन के बदले भारत को स्वतंत्र राष्ट्र घोषित किए जाने का प्रस्ताव रखा। देखिए, तत्कालीन वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो ने भारतीय विधानमंडलों की सहमति के बिना भारत को युद्ध में शामिल कर लिया। साथ ही देश में आपातकाल की घोषणा कर दी गई। कांग्रेस कार्य समिति ने युद्ध के उद्देश्यों की घोषणा करने की मांग की और यह भी मांग की कि युद्ध के बाद भारत को जो है स्वतंत्र कर दिया जाए। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान कांग्रेस के द्वारा स्वीकृत प्रस्ताव में पोलैंड पर नाजी हमले तथा नाजीवाद और फांसीवाद की जो है भर्त्सना की गई, लेकिन यह भी घोषित किया गया, यह भी घोषित किया गया कि भारत किसी ऐसे युद्ध में शामिल नहीं हो सकता है जो लोकतांत्रिक स्वाधीनता के रक्षा के लिए लड़ा जा रहा हो, जबकि खुद उसे स्वाधीनता से वंचित रखा जा रहा हो। लॉर्ड लिनलिथगो ने 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचालीस को भारत को germany के विरुद्ध युद्धग्रस्त घोषित कर दिया। भारतीय विधानमंडलों के सहमति के बिना युद्ध घोषित करने के कारण सभी प्रांतों में कांग्रेस मंत्रिमंडलों ने त्यागपत्र दे दिया। द्वितीय विश्व युद्ध 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को germany के पोलैंड पर आक्रमण के साथ प्रारंभ हुआ, जो कि 1945 में समाप्त हुआ। उन्नीस सौ उनचालीस में आरंभ, 1945 में समाप्त। विंस्टन, याद रखिएगा, विंस्टन चर्चिल, विंस्टन चर्चिल द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। समय है उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 के बीच। इनका कार्यकाल 1940 से अ, अगर बात करें तो 1945 तक था। पहला प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध के संबंध में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की क्या नीति थी? द्वितीय विश्व युद्ध के संबंध में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की क्या नीति थी? तो याद रखिएगा, पूर्ण स्वतंत्रता का आश्वासन मिलने पर ब्रिटेन को सहयोग, यानी ऑप्शन ए।
उन्नीस सौ उनचालीस में द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हुआ। कांग्रेस ने युद्ध में समर्थन के बदले भारत को स्वतंत्र राष्ट्र घोषित किए जाने का प्रस्ताव रखा। तत्कालीन वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो ने भारतीय विधानमंडलों की सहमति के बिना भारत को जो है युद्ध में, वॉर में शामिल कर लिया और साथ ही देश में आपातकाल की घोषणा कर दी गई। कांग्रेस कार्य समिति ने युद्ध के उद्देश्यों की घोषणा करने की मांग की और यह भी मांग की कि युद्ध के बाद भारत को जो है स्वतंत्र कर दिया जाए। सेकंड प्रश्न है, कथन एस, द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अंग्रेजों को सहयोग प्रदान किया था। कारण आर, क्योंकि उन्हें पूर्ण स्वराज प्राप्त होने की आशा थी। कथन कह रहा है कि द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अंग्रेजों को सहयोग प्रदान किया था, कारण क्योंकि उन्हें पूर्ण स्वराज प्राप्त होने की आशा थी। तो देखिए एस और आर दोनों असत्य है, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान कांग्रेस के द्वारा स्वीकृत प्रस्ताव में पोलैंड पर नाजी हमले तथा नाजीवाद और फांसीवाद की भर्त्सना की गई, लेकिन यह भी घोषित किया गया कि भारत किसी ऐसे युद्ध में शामिल नहीं हो सकता जो लोकतांत्रिक स्वाधीनता के रक्षा के लिए लड़ा जा रहा हो, जबकि खुद उसे स्वाधीनता से वंचित रखा जा रहा हो। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट थर्ड नंबर है, कथन ए कह रहा है कि उन्नीस सौ उनचालीस में सभी प्रांतों में कांग्रेस मंत्रिमंडलों ने त्यागपत्र दे दिया। कारण आर, कांग्रेस ने द्वितीय विश्व युद्ध के संदर्भ में वायसराय के germany के विरुद्ध युद्ध घोषित कर देने के निर्णय को स्वीकार नहीं किया। बताइए, कथन ए कह रहा है कि उन्नीस सौ उनचालीस में सभी प्रांतों में कांग्रेस मंत्रिमंडलों ने त्यागपत्र दे दिया। कारण, कांग्रेस ने द्वितीय विश्व युद्ध के संदर्भ में वायसराय के germany के विरुद्ध युद्ध घोषित कर देने के निर्णय को स्वीकार नहीं किया। ए और आर दोनों सही है और आर सही व्याख्या है ए की। लॉर्ड लिनलिथगो ने 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचालीस को भारत को जो है germany के विरुद्ध युद्धग्रस्त घोषित कर दिया। भारतीय विधानमंडलों की सहमति के बिना युद्ध घोषित करने के कारण सभी प्रांतों में कांग्रेस मंत्रिमंडलों ने त्यागपत्र दे दिया। फोर नंबर है, उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस मंत्रिमंडल ने सात प्रांतों में त्यागपत्र दे दिया था, क्योंकि उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस मंत्रिमंडल ने सात प्रांतों में त्यागपत्र दे दिया था, क्योंकि तो देखिए इसमें ए बी सी यानी ए बी सी में से कोई भी सही नहीं है, डी ऑप्शन। और फाइव नंबर है, द्वितीय महायुद्ध कब समाप्त हुआ? द्वितीय महायुद्ध Second World War कब समाप्त हुआ, कब स्टार्ट हुआ था, कमेंट में बताइए। यहां पे पूछा गया है कि Second World War कब समाप्त हुआ, तो याद रखिएगा 1945 यानी डी ऑप्शन।
द्वितीय विश्व युद्ध 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को germany के पोलैंड पर आक्रमण के साथ प्रारंभ हुआ था, जो कि 1945 में समाप्त हुआ। सिक्स नंबर है, द्वितीय विश्व युद्ध के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? द्वितीय विश्व युद्ध के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? याद रखिएगा विंस्टन चर्चिल। सही जवाब हो जाएगा option C, Winston Churchill. Winston Churchill द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। इनका कार्यकाल 1940 से 1945 तक था। इसी के साथ आज का जो सेशन है समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में पाकिस्तान की जो मांग है इसके बारे में DISCUSS करेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहें, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया है, प्लीज आप लोग ज्वाइन कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। चैनल को, चैनल को जो है सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें, शेयर करें और प्लीज हमें सपोर्ट करें। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।